नमस्कार दोस्तों, ssc adda247 YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है, वंदन है, अभिनंदन है। अब जीडी का पेपर रह गया मात्र तीन दिन, आज सत्रह तारीख हो गई, कल अठारह, उन्नीस, बीस। अब ऐसे समय में हम लोग करने वाले हैं संभावित पेपर कैसा। अभी देखो उत्तर प्रदेश पुलिस का आज पेपर था, शिफ्ट वन शिफ्ट टू का, बड़ा ही अच्छा पेपर हुआ, बच्चे बड़े खुश रहे, मुझे भी बड़ा आनंद आया कि वाह क्या पेपर हुआ है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं लल्ला, अब हम लोग करने वाले हैं आज, आज का टॉपिक क्या है, संभावित पेपर कैसा आ सकता है। ऐसा मैंने कोशिश किया है कि करीब करीब आपके लिए सात टेस्ट करवा दूं। अब चूंकि टाइम हो गया है तो मैं चाहता हूं बिना कोई देर किए सत्रह फरवरी का जो संभावित पेपर लाइव टेस्ट वन है, सब लोग रेडी हो जाओ, ठीक है ना, सब लोग रेडी हो जाओ संभावित पेपर करने के लिए। तो एक बार बोलो जय हिंद और पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव कर जाते हैं। चले ना, बिना कोई समय गवाए पहला आपके सामने स्टार्ट। लेकिन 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 आ चुका है तिरंगा, और इसमें तो भाई अगर दो मिनट क्या पूरा जीवन चला जाए तो भी सैल्यूट किया जाएगा, ठीक है ना। आइए अब शुरुआत करते हैं। हार मानने से न ताकत मिलेगी न मंजिल मिलेगी। पढ़ाई कर ले दोस्त, एक दिन यह दुनिया तेरे कदमों में झुकेगी। इसी सोच के साथ लाइव टेस्ट सेट वन स्टार्ट। चलिए सात सेट आज मारना है, ठीक है ना। आठ मिनट की जगह मैंने समय अब छह छह मिनट का कर दिया है ताकि हम लोग पूरा कवर कर सके। तो आपके पास है पच्चीस क्वेश्चन, छह से सात मिनट पहला क्वेश्चन आंसर करिएगा, ठीक है। अच्छा, उससे भी ज्यादा आपको बता दूं, अट्ठारह फरवरी को सुबह आठ बजे, मतलब कल रविवार है लेकिन आपकी छुट्टी नहीं है ना मेरी छुट्टी है, मैं रविवार को सुबह आठ बजे आऊंगा। आपको ये जितने टॉपिक दिख रहे हैं इसका क्या पढ़ाने के लिए, करंट अफेयर। ये द टेन मिनट शो का महा एपिसोड है जो कल सुबह रविवार चलेगा, याद रखना। कल अट्ठारह फरवरी है, सुबह आठ बजे। जब स्वतंत्रता की पहला क्वेश्चन, ठीक है ना, जब स्वतंत्रता की माउंटबेटन योजना स्वीकार की गई उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? बताओ मेरे लल्ला, उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? सर इसका मतलब आप उन्नीस सौ सैंतालीस की बात कर रहे हैं, जे बी कृपलानी। लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? लोकसभा का चुनाव छह छह मिनट में पच्चीस क्वेश्चन, सर सी ऑप्शन पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। संसद के किसी भी सदन के दो सत्रों के बीच अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए? सर अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए? बी ऑप्शन छह महीने से अधिक नहीं होना चाहिए। एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर किस धर्म के हैं?
एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर। सर ये हिंदू, बौद्ध और जैन के हैं। हिंदू, बौद्ध और जैन। सर्वाधिक गुफाएं किस धर्म से संबंधित है? हिंदू धर्म से। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम था। सर तानसेन का मूल नाम हुआ करता था रामतनु पांडे। ये मैं किसी भी एग्जाम, आपके एग्जाम का एक्सपेक्टेड पेपर करवा रहा हूं और आज कोई कोताही नहीं, हर 25 क्वेश्चन 6 मिनट में खत्म करना है। म्यांमार देश की मुद्रा कौन सी है? न्यूट्रम, क्यात, तुगरिक, बहत। सर म्यांमार की मुद्रा क्यात है। ठीक है, अगला, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? बताइएगा। भारत का गवर्नर जनरल हुआ करता था कैनिंग। ठीक है, अगला क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध किस वंश से थे? मतलब उनका गोत्र क्या था? ज्ञात्रक, मौर्य, शाक्य, कुरु। जल्दी बताना। सर महात्मा बुद्ध का था शाक्य, ठीक है ना, शाक्य। अगला, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? बताइए बताइए बताइए, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है? बी ऑप्शन गोदावरी को। तंजानिया की राजधानी है। देखो आज के क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि तुम्हें हर क्वेश्चन के लिए 20-30 सेकंड चाहिए, तुम जान रहे हो महीनों से तुम्हें पढ़ा रहा हूं और अब मॉडल पेपर हम लोग लगा रहे हैं। Sir D option Dodoma. Andaman द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह किसके द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं? सर ये अलग होते हैं 10 डिग्री चैनल के द्वारा। अगला, बोगोटा निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? Colombia, Bolivia, Liberia, Gambia. Bogota, Bogota राजधानी है कोलंबिया की। अगला क्वेश्चन, पंचायती राज सम्मिलित किया गया है। जो पंचायती राज है जो कि आपके बलवंत राय मेहता समिति पे आया था, वो किस सूची में है? सर पंचायती राज राज्य सूची में है, केंद्र का नहीं राज्य का मुद्दा है। अगला, किसी की जन्म दिवस को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है? आज हार नहीं मानना है, उड़ा के रख देना है पेपर को। मान लो कि ये तुम्हारे एग्जाम हॉल का पेपर है। Sir C option Maulana Abul Kalam Azad ji. निम्नलिखित में से किस शासक ने जजिया कर समाप्त किया था? निम्नलिखित में से किस शासक ने? सर जजिया इसमें से अकबर ने समाप्त किया था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य कर्नाटक से संबंधित है? बताओ बताओ बताओ, कर्नाटक से संबंधित है। ए ऑप्शन यक्षगान, ठीक है ना। अगला, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह तक मनाया जाता है, कब से कब तक? याद रखना तुम्हारा आईएएस का पेपर नहीं है। जब यूपी पुलिस का पेपर हो रहा था तो बहुत लोग कहते बहुत कठिन आएगा, बहुत कठिन। कैसा आया था यूपी पुलिस का पेपर? तुमको भी याद होगा, हमको भी याद है। उसी तरीके से ये आपका पेपर है, यूपीएससी का पेपर नहीं है, आपकी छोटी छोटी जानकारी का पेपर है ये। एक सितंबर से सात सितंबर। संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? कालाहारी, गोबी, सहारा, थार। बताओ मेरे लल्ला। सर इसका राइट आंसर है सहारा। अगला क्वेश्चन, बृहद बेसिन अवस्थित है, कहां पे है बृहद बेसिन? कहां पे है बृहद बेसिन बताइएगा। आज मैंने ऐसे ही अड्डा का जैकेट डाल लिया, समझ रहे हो ना, अड्डा का। मैं थोड़ा सा इसमें आपसे अपना अभी मंगा लेता हूं वो बृहद बेसिन ऑस्ट्रेलिया में। बड़ी गर्मी लग रही, गर्मी का मौसम, अब तो गर्मी ही है, क्यों अभी अभी भी कहोगे क्या अब धीरे धीरे गर्मी नहीं पड़ने लगी यार, भरपूर अब पड़ रही है।
प्लासी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? प्लासी की सर, प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में लड़ी गई थी नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच में। शैवाल विज्ञान किसका अध्ययन है? शैवाल विज्ञान सर, शैवाल ये सर अध्ययन होता है आपके शैवालों का, शैवाल विज्ञान शैवाल का। रेड डाटा बुक किसका विवरण दिया गया है? रेड डेटा बुक में किसका विवरण दिया गया है? ठीक है ना, तो रेड डेटा बुक में किसका विवरण दिया गया है ये आपको बताना है मेरे भाई। रेड डेटा बुक में कहा गया, हाँ ये सर उसमें जो संकटापन्न पादप और जीव जंतु है उनका। मंगल की परिक्रमा कक्षा में जाने वाले प्रथम एशियाई देश का नाम बताइए। ये एक ऐसा क्वेश्चन है कि अगर मान लो ये एग्जाम हॉल में आ गया तुम छोड़ देना, कोई बात नहीं सर, बी ऑप्शन भारत, ठीक है ना, ऑप्शन भारत है। नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Rajasthan, Maharashtra. Sir A option Uttar Pradesh, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से किस नदी को ऋग्वेद में मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा कहा गया है? सर राइट आंसर बनेगा सरस्वती। अगला, जीके जीएस सेट वन समाप्त, और आपने ये सेट वन मात्र और मात्र पांच मिनट में सॉल्व किया है। आज सात सेट हैं हमारे पास, सेट टू स्टार्ट। अपनी क्षमता को लल्ला, मैं थोड़ा सा ये जैकेट हटा दूं, आज गलती से जैकेट पहन के चला आया और वो बड़ा गड़बड़ा रहा है, जैकेट तो हटाना ही फायदेमंद है। आइए, गर्मी लगने लगती है यार। चलो, प्रथम मानव हृदय का प्रत्यारोपण किस वर्ष किया गया था? प्रथम मानव हृदय का प्रत्यारोपण किस वर्ष किया गया था? सर ये किया गया था 1967 में। अगला, ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया था? सर ये ऋग्वेद के सातवें मंडल में इसका जिक्र मिलता है, दसराज और सुदास के बीच में लड़ा गया था। ए ऑप्शन आपके परुषणी नदी, यही आधुनिक समय रावी नदी है। निम्नलिखित में से कौन सी किस्म कोयले की किस्म नहीं है? पीट, डोलोमाइट, लिग्नाइट या बिटुमिनस? बताओ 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 कौन सी कोयले की किस्म नहीं है? सर डोलोमाइट कोयले की किस्म नहीं है। जब किसी बंद कमरे में कोयला जलाया जाता, काहे जला रहे हो, मर मुर जाओगे। तो कौन सी गैस घुटन और मृत्यु का कारण बनती है? अगर किसी स्टूडेंट को लग रहा हो कि मैं बहुत तेज पढ़ा रहा हूं तो लल्ला तुम्हारा एग्जाम है कुछ दिन बाद, अपने लिए नहीं पढ़ा रहा हूं, तुम्हारे लिए कि एक घंटे में सात सेट करवा सकूं, ठीक है ना। हमको दोषी ठहराने से पहले सोच लेना कि सुबह में करंट अफेयर में एक घंटा लगभग पढ़ाता हूं, पचास मिनट तो बारह क्वेश्चन करवाता हूं। भारतीय संविधान में से शामिल नीति निदेशक सिद्धांत किसके संविधान से प्रेरित हैं? और ये क्वेश्चन भी ऐसे नहीं है कि इनके लिए बहुत समय दिया जाए। आयरलैंड। अगला अगला, पडवानी किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य शैली है? पडवानी किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य शैली है? पडवानी है मेरे भैया छत्तीसगढ़ की, ठीक है ना, पडवानी है छत्तीसगढ़ की। अगला, सूखी बर्फ किसका ठोस रूप है? सोच समझ के बताओ, और सब लोग 25 क्वेश्चन के लास्ट में अपने नंबर भी बताएंगे। सूखी बर्फ किसका ठोस रूप है? D option carbon dioxide. Bharat में अंतिम टेलीग्राफ कब भेजा गया था? भारत में अंतिम टेलीग्राफ, ये क्वेश्चन अगर बाय the way मान लो ये क्वेश्चन पेपर में आ गया, अब क्या करोगे? स्किप का भी ऑप्शन होता है, हर जगह तुम नाक नहीं भिड़ा सकते हो ना, ये करेंगे निगेटिव हो जाओगे, ठीक है ना। डी ऑप्शन 14 जुलाई 2013।
दुनिया की सबसे महंगी करेंसी कौन है? डॉलर, ओमनी रियाल, बहरैनी दिनार या कुवैती दिनार? सबसे महंगी सर, सबसे महंगी पड़ती है कुवैती दिनार। अगला, अजात शत्रु के वंश का नाम क्या था? सर ये अजात शत्रु वही ना जो बिंबिसार का लड़का है जिसकी हत्या उसने खुद कर दी थी। यस, ये सर हुआ आपके हर्यक वंश, इसीलिए तो इस वंश को पितृहंता वंश कहते हैं। भारतीय संविधान नागरिकों को कितने प्रकार के मौलिक अधिकार प्रदान करता है? सर वैसे तो सात थे, लेकिन संपत्ति वाला अब समाप्त हो गया तो अब तो छह ही रह गए हैं। मूल संविधान में पूछता तब सात सही था, लेकिन इसने मूल संविधान का जिक्र नहीं किया। किस भारतीय जलप्रपात में राजा, रानी, रॉकेट और रोरर नामक चार अलग अलग झरने हैं? राजा, रानी, रोरर नामक चार अलग अलग झरने हैं। डी ऑप्शन जोग में। अगला, पूरा पाषाण काल में लोग कहां रहते थे? सर अपने घर में रहते थे। <laughs> मान लो इसमें से एक ऑप्शन होता है, इनमें से कोई नहीं। मैं कहता इनमें से कोई नहीं, अपने घर में रहते थे, आप फालतू बात कर रहे हैं यार। इसका राइट आंसर में लल्ला पहाड़ की कंदराओं में, मतलब गुफाओं में, ठीक है ना, पहाड़ की कंदराओं में मतलब गुफाओं में। संसार में सबसे बड़ा डेल्टा सर वो गंगा और ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, सुंदरबन डेल्टा। तो लो ना एक नंबर, जब पढ़ के बैठे हो तो लोगे नंबर, नहीं पढ़े हो तो कहा जाने दो। अब खाई गया गया। तुक्का मारने वालों सावधान, माइनस एक बटा चार यहां तैयार है आपका। रोको अपने आप को, रोको। बैडमिंटन का नेट जमीन से कितनी ऊंचाई पर रहता है? सर 1.55 मीटर। अगला, विश्व में सर्वप्रथम विधि संहिता बनाने वाला राजा कौन था? सर विधि के ऊपर तो ऐसे हम लोग किताब भारत में पढ़ते हैं, लेकिन विधि संहिता बनाया था हम्मुराबी ने। टफ हो गया क्या सर दो क्वेश्चन। अगला, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति लगातार दो कार्यकाल दौरान राष्ट्रपति पर बने रहे? सर आज तक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के अलावा कोई हुआ ही नहीं जो लगातार दो बार राष्ट्रपति रह गया हो। गुलाबों की लड़ाई कब हुई थी? सर ये इंग्लैंड वाले लड़े थे ना। हाँ, गुलाबों की लड़ाई इंग्लैंड में हुई थी। बुकर सम्मान से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन है? अरुंधति राय, किरण बेदी, प्रियंका गांधी या मेघा पाटेकर? पेपर सेट टू ऐसा भी नहीं है कि बहुत कठिन है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि तुम 25 में 25 मार के आ जाओ। सच नहीं कह रहे हैं, ऐसा भी पेपर आ गया ना तो सिलेक्शन के करीब तो ले जाएगा। लेकिन जो अब ये क्वेश्चन मुझे याद है उत्तर प्रदेश के 17 फरवरी के शिफ्ट वन के पेपर में आया था, मुझे याद है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहां है? सर डी ऑप्शन जेनेवा में है। अगला, दिल्ली समझौते के दौरान ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? सर दिल्ली समझौता मतलब कि सर आप बात कर रहे हैं आ, वो गांधी इरविन पैक्ट की। हाँ सर 1931 इरविन ही तो था। अगला, रूस का मैनचेस्टर किसे कहा गया है? लल्ला बताओ, रूस का मैनचेस्टर किसे कहा गया है? रूस का मैनचेस्टर डी ऑप्शन इवानोवो को। अगला, मानचित्र में नीले रंग का प्रयोग किसके प्रदर्शन में होता है? जो आपके घर में मैप चिपका है, जिस नीले रंग की शर्ट हम पहने हैं, नीले रंग का प्रयोग किसके प्रदर्शन में होता है? नदी के लिए। वाकर कप का संबंध किस खेल से है? गोल्फ, हॉकी, बिलियर्ड्स, बास्केटबॉल। भैया आज थोड़ा सेशन तेज चलेगा, अब पेपर एकदम सर पे नाच रहा है, मुझे आज सात सेट आपको प्रैक्टिस करवाने हैं। गोल्फ।
हेडगेवार ने किस वर्ष राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की थी? सर नागपुर में की थी, 1925 में की थी और डॉक्टर हेडगेवार ने की थी। सेट टू समाप्त हुआ, रेडी हो। अब ये वाला सेट तुम लोग जानते हो कितने मिनट में की हो? छह मिनट में। छह मिनट में सेट टू समाप्त, सेट थ्री स्टार्ट। ठीक है, देखो हमारी क्लास में तुमको स्पीड, एक्यूरेसी, सही गलत और हजारों स्टूडेंट के बीच में अपने आप को जांचने का मौका मिलता है। सही है ना? मेंटेन करूं ना स्पीड। सात टेस्ट सीरीज करवाना यार, अभी तो तीसरे पे आधा भी नहीं हुआ। आओ पहला क्वेश्चन, शास्त्रीय नृत्य कथक कली किस राज्य से संबंधित है? कथक कली किस राज्य से संबंधित है बताना मेरे भाई, ठीक है ना। कथक कली, तो सर अगर हम लोग कथक कली की बात कर दें तो कथक कली है बी ऑप्शन केरल से। अगला क्वेश्चन, धर्मट का युद्ध निम्न में से किनके बीच लड़ा गया? आराम से पढ़ लो, इसमें 10 सेकंड ले लो, 10 से 15 सेकंड ले लो, आंसर बताओ। धर्मट का युद्ध ये उत्तराधिकारी पद के लिए लड़ा गया था मेरे भाई, और ये शाहजहां के लड़कों के बीच में लड़ा गया था, जिसमें उसके बड़े और छोटे लड़के भिड़ गए थे। एक का नाम था औरंगजेब, एक का नाम था दारा शिकोह। हक है सर, ये एक प्रकार का सिंचाई कर था। जब बाप दादा तुम्हारे बिल्डिंग बनवा देंगे और तुम उसमें किसी को किराए पे रखोगे तो उससे फिर क्या करोगे, किराया लोगे ही ना। तो इसके जो पूर्वज थे उन्होंने नहर निर्माण करवाया, तो इसने कहा लाओ फिर हमको टैक्स दो। फिरोज तुगलक। अगला, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? सर आगरा में एक ताज मकबरा है जिसे द्वितीय ताजमहल, वो ताजमहल से भी पहले बन के तैयार हो गया था, एतमादुद्दौला का मकबरा, नूरजहां का पिता है ये। अगला पॉइंट, ठीक है ना, हो गया ना, हाँ। रबिया उद दौरा, अच्छा कौन सा मकबरा? द्वितीय ताजमहल। द्वितीय ताजमहल आप रबिया उद दौरानी के मकबरा कहते हैं। एक सेकेंड, यहां पे मैं क्लेरिफिकेशन दे दूं आपको, ठीक है ना। एतमादुद्दौला के मकबरा को आप मिनी ताजमहल कहते हो, ठीक है ना, मिनी ताजमहल, हाँ मेरा ध्यान। और द्वितीय ताजमहल आपके यही है, ठीक है ना, द्वितीय ताजमहल ये मिनी ताजमहल है, ठीक है ना। ये ताजमहल की गंदी नकल, दक्षिण भारत का ताजमहल, द्वितीय ताजमहल, ये तीनों बातें इसको। लेकिन अगर मिनी ताजमहल पूछे तो ये है, ठीक है ना। नहीं अभी तुम लोग कहते हैं अरे गुरुजी जल्दी में गलत हो गया, हट। निम्नलिखित में से किस संशोधन अधिनियम ने भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया है? भारतीय संविधान के प्रस्तावना में संशोधन किया है बयालीसवें संविधान, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, बयालीसवें संविधान संशोधन को। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सबसे पहले पंचायती राज संस्थानों की स्थापना करने वाला राज्य था, बताइएगा, ठीक है ना। पंचायती, सर इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, राजस्थान का नागौर जिला। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति की क्षमादान से संबंधित है? यहां पे आपको समय बचाना है। ये अगला क्वेश्चन, समय बचाने वाले क्वेश्चन भी आते हैं और समय देने वाले क्वेश्चन भी आते हैं। सर लिपुलेख, माना, नीति, लिपुलेख, तीनों के तीनों सर पढ़ते हैं आपके उत्तराखंड में। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? दिनार, रियाल, पाउंड, लीरा। सर सऊदी अरब की मुद्रा होती है रियाल। अगला, स्फिग्मोमैनोमीटर किस काम में आता है? तो सर जो स्फिग्मोमैनोमीटर है वो ब्लड प्रेशर नापता है और इसका राइट आंसर है आपके बी ऑप्शन धमनियों का। और हीमोसाइटोमीटर वो ब्लड काउंट मापता है लल्ला। बैंकिंग में एटीएम का अर्थ क्या है? खूब सारा पैसा सर। <laughs> एटीएम का अर्थ होता है automated teller machine, automated teller machine, ठीक है ना, ऑटोमेटेड कर देते तो ज्यादा अच्छा रहता। अगला, मोहिनी अट्टम नृत्य कला कहां विकसित हुई? मोहिनी अट्टम नृत्य कला लल्ला मोहिनी अट्टम केरल में विकसित हुई। जवाहर सुरंग किस राज्य में स्थित है? आज मैं सात सेट करवा रहा हूं आपके एग्जाम को ध्यान में रखकर। जवाहर सुरंग सर जम्मू और कश्मीर में। अगला, अंग्रेज भारत में व्यापारी के रूप में आए और उन्होंने जो कंपनी बनाई उसका नाम क्या था? अरे सर 1600 ईस्ट इंडिया कंपनी। कहां East India sir? D option East India Company. अगला, एक लंबे अंतराल के बाद भारत एवं बांग्लादेश के बीच कौन सी गाड़ी चलाई गई है? देखिए सर समझौता तो हम पाकिस्तान से किए हैं, भारत और अभी करंट की अगर बात कर ले तो डी ऑप्शन मैत्री एक्सप्रेस। वैसे Maitri express, Mitali express, Sadbhavna express, Bangabandhu express, ये सब चलाई जाती हैं भारत और, लेकिन लेटेस्ट में अभी मैत्री चली है। ऐसा नहीं है कि बंगबंधु या सद्भावना गलत है या मिताली एक्सप्रेस गलत है, वो भी सही है, लेकिन लेटेस्ट ये है, करंट का मुद्दा है। भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? सर पद से उसको हटा सकता है हमारा संसद। महाभियोग ला दे आर्टिकल इकसठ के अंतर्गत, चौदह दिन पहले इन्फॉर्म कर दे, दो तिहाई से पास कर दे, एक चौथाई से शुरू कर दे, काम खत्म। महाभियोग आप राज्यसभा या लोकसभा कहीं से भी ला सकते हैं। भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले किस यूरोपीय देश से हुआ था? सर अगर एंशिएंट हिस्ट्री की बात करेंगे तब तो सुमेरिया से, चीन से, मिस्र से, मेसोपोटामिया से। लेकिन सर ये आप मॉडर्न की बात कर रहे हैं तो चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगाली आ गए थे, हैं, इन्होंने आ, वो सारे क्या कहा था, वास्को डिगामा कालीकट का तट, जमोरिन ने स्वागत किया था। वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है बताना मेरे लल्ला। वेलिंगटन कप का संबंध लल्ला मैं तेज सिर्फ इसलिए बोल रहा हूं कि अब एग्जाम नजदीक है, मैं तुम लोगों को खूब सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा लूं। मैं भी साल भर पढ़ाता हूं यार, जब एग्जाम आता है तुम्हारा ना तो सिर्फ तुम्हारा नहीं होता, मेरा भी होता है। पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है, डी ऑप्शन चंद्रमा। और याद रखना जातक पवित्र कथा है सर बौद्धों की, जातक पवित्र कथा है बौद्धों के पूर्व जन्म की। स्वेज नौ परिवहन नहर भूमध्य सागर को किसके साथ जोड़ता है? और एक बात बता दूं, इतने दिन से चिल्ला चिल्ला करके पढ़ा रहा हूं ना, चेस्ट में दर्द हो रहा है, लेकिन बावजूद इसके कल तुम्हारी कोई छुट्टी नहीं है। आठ एम पर करंट अफेयर की क्लास है और कल करंट अफेयर की क्लास बल्कि मैं दो घंटे लेने वाला हूं। जो मेरा द टेन मिनट शो होता है उसके सारे टॉपिक का महाकुंभ है कल। कल भंडारा है द टेन मिनट शो का, और मैं लिख के दे दूं एक एक बच्चा उसमें से क्वेश्चन आना ही आना है। तुम जिन जो लोग जानते होंगे द टेन मिनट शो की वैल्यू उनको अच्छे से पता होगा। डी ऑप्शन। तो लल्ला कल कोई छुट्टी नहीं है, कोई छुट्टी नहीं है। इसका कल पीडीएफ भी दूंगा, पूरा दो ढाई घंटे पढ़ाऊंगा भी, और लल्ला एग्जाम तक कोई आराम नहीं, ठीक है ना, कोई छुट्टी नहीं है। सब लोग एक बार लिख दो एट ए एम, ठीक है ना। सब लोग एक बार लिख दो कल एट ए एम, मतलब के एट, के एट ये लिख दो कि मुझे भी पता हो जाए कि कल आठ बजे की करंट अफेयर में आप लोग आ रहे हो, ठीक है ना। कोई छुट्टी कल नहीं है। सी ऑप्शन सारनाथ में। रजमनामा फारसी अनुवाद है सर, रजमनामा महाभारत का फारसी अनुवाद है, इसे कहा जाता है युद्धों की पुस्तक। दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? सर जामा मस्जिद शाहजहां ने करवाया था, मोती मस्जिद भी बनवाया था, लेकिन मोती मस्जिद आगरा का बनवाया था। औरंगजेब ने जो मोती मस्जिद बनवाया वो दिल्ली में बनवाया था। भारत में मुगल शासन के दौरान तंबाकू की खेती पहली बार कहां की गई थी? तंबाकू की खेती कहां की गई थी? तंबाकू की खेती बी ऑप्शन गुजरात में की गई थी, जहांगीर ने करवाई थी और जहांगीर ने ही बंद करवाई थी। सेट थ्री समाप्त, सेट थ्री समाप्त हो गया लल्ला। अब आते हैं सेट फोर के ऊपर। सात सेट है, सात के सात आपको करवा के जाऊंगा और बार बार कह रहा हूं कसम खाओ कल सुबह आठ बजे आ रहे हो सब लोग ईमानदारी से यार, इतिहास रच दिया जाएगा कल सुबह आठ बजे के करंट अफेयर में अपने सारे दोस्तों जिनका जिनका एग्जाम है अब आने वाले दिन में, ठीक है ना। छोड़ना मत कल सुबह आठ बजे की क्लास। मुगल फलों का आयात कहां से करते थे? अब आपका सेट फोर शुरू हो गया, अगला छह मिनट इसमें देंगे। अपना नंबर भी तो बताओ, पच्चीस में कैटो सही कर रहे हो कि खाली हम ही चिल्ला रहे हैं। चलो इसके बाद वाले पे थोड़ा रुक करके पूछूंगा यार, एक बार लाइक तो कर दो। मुगल फलों का आयात कहां से करते थे? सर मुगल जो होते थे फलों का आयात ए ऑप्शन समरकंद से करते थे, समरकंद से। कन्नौज की लड़ाई कब लड़ी गई? सर इसी को बिलग्राम का युद्ध कहते हैं ना, जो शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में लड़ा गया। सर ए ऑप्शन पंद्रह सौ चालीस। मुगल वास्तुकला को किसके शासनकाल में अनोखी भव्यता प्राप्त हुई थी? मुगल वास्तुकला को किसके शासनकाल में? सर वास्तुकला शाहजहां, वास्तुकला मतलब बिल्डिंग उल्डिंग बनाना, और सिर्फ कला आर्ट की बात करता तो जहांगीर, सिर्फ साहित्य की बात करता तो अकबर, सिर्फ पेड़ पौधों की बागीचों की बात करता तो बाबर। दिल्ली में मोती मस्जिद का निर्माण, अरे सर ये तो आपने बताया था दिल्ली वाली मोती मस्जिद औरंगजेब, जबकि आगरा की मोती मस्जिद शाहजहां। पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच में हुआ था? बताओ बताओ बताओ। पंचशील समझौता, सर पंचशील समझौता भारत और चीन के बीच में। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था, बताओ पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे आई थी? लल्ला पहली पंचवर्षीय योजना हेराल्ड डोमर मॉडल पे। दिल्ली का कौन सा सुल्तान अशोक स्तंभ को कौशाम्बी और टोपरा से दिल्ली हस्तांतरित किया? दिल्ली का कौन सा सुल्तान? सर दिल्ली का सुल्तान हुआ करता था सी फिरोज शाह तुगलक। इसने अशोक के जो स्तंभ लेख थे आपके शिलालेख टोपरा, ये हरियाणा में पड़ता है अंबाला में, और वो कौशाम्बी दोनों को लाया था दिल्ली। जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजित हुआ? सर वो ना चंद्रगुप्त मौर्य के समय इसके दो शिष्य हुआ करते थे जैन धर्म में, भद्रबाहु और स्थूल भद्र, उनके समय वैचारिक मतभेद के कारण। प्रसिद्ध रेशम मार्ग पर किस वंश के शासक का अधिकार था? रेशम मार्ग पे सर सी ऑप्शन कुषाणों के शासन का अधिकार था। संविधान के निम्नलिखित संशोधनों में से किसके अंतर्गत भारत में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायत में एक बटा तीन स्थान आरक्षित किया गया? सर महिलाओं के लिए ग्राम पंचायत तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ये लीजिए सर। अगला क्वेश्चन, जयपुर की स्थापना राजा जयसिंह द्वारा कब की गई थी? बताइएगा मेरे भाई।
यार सब लोग आंसर करो, आधे लोग चैट रेट बहुत धीमे चल रहा है, आधे लोग खाली ऐसे क्वेश्चन देख रहे हैं, बड़े बाबू बन रहे हैं, बड़ा बड़े बाबू बन रहे हो। नौकरी चाहिए तो मेहनत करो, समझ रहे हो। जयपुर की स्थापना आपके सी ऑप्शन सत्रह सत्ताईस। मराठों एवं अहमद शाह अब्दाली के मध्य लड़े गए पानीपत के तृतीय युद्ध के समय कौन पेशवा था? सर पेशवा हुआ करते थे बालाजी बाजीराव। अब बाजीराव का नाम आते ही मस्तानी याद आ गई होंगी अपनी अपनी। कृष्णा नदी पर स्थित श्रीशैलम बांध किस राज्य में स्थित है बताओ मेरे भाई? कृष्णा नदी पर स्थित श्रीशैलम बांध किस नदी में स्थित है? राज्य में, आंध्र प्रदेश पे। इसी कृष्णा नदी पे नागार्जुन सागर बांध भी स्थित है। माइकल ओ डायर की हत्या किस भारतीय क्रांतिकारी ने की थी? सर ऊधम सिंह जी ने की थी। इंग्लैंड जाके छाती पे चढ़ के दो गोली मारे थे और सही किए थे, ठीक है ना। अगला, निम्नलिखित में से किस राज्य के कुल सिंचित क्षेत्र का अधिकतम प्रतिशत तालाबों द्वारा सिंचाई होता है? सबसे ज्यादा तालाबों द्वारा सिंचाई कहां होता है? सर तालाबों द्वारा सिंचाई होता है तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु। अगला, बंगाल का कौन सा नवाब अपनी न्यायप्रियता हेतु प्रसिद्ध था? अपनी न्यायप्रियता सर वो हुआ करता था सुजाउद्दीन, सिराजुद्दौला नहीं, सुजाउद्दीन। संतोपथ ग्लेशियर कहां पे है बताइएगा? संतोपथ ग्लेशियर कहां पे पड़ता है लल्ला? जो संतोपथ ग्लेशियर है वो उत्तराखंड में पड़ता है। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय कार्यविधि भारत की देन है? मतलब वो भारत ने इंट्रोड्यूस किया है। सर भारत ने दुनिया को शून्य काल दिया है और शून्य भी दिया है। शून्य का भी निर्माता भारत, शून्य काल का भी निर्माता भारत। भारत के किस स्थान से विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की गई है? सर विश्वकर्मा योजना नई दिल्ली से शुरू की गई है, मोदी जी ने 17 सितंबर को अपने बर्थडे पे किया था। बर्मा को किस अधिनियम द्वारा भारत से अलग किया गया? यही अब म्यांमार है, पहले भारत का ही पार्ट था। सर उन्नीस सौ सैंतीस में इसको अलग किया गया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत उन्नीस सौ सैंतीस में अलग हुआ, इस नियम के तहत उन्नीस सौ सैंतीस में अलग हुआ। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने? सर 1921 की बात है, पिंगली वेंकैया नाम के व्यक्ति थे, इन्होंने डिजाइन किया था। आईपीएल 2023 के 16वां संस्करण में सर्वाधिक रन किस खिलाड़ी द्वारा बनाए जाने के कारण उसे ऑरेंज कैप दिया गया? सर वो इस बार ना शुभमन गिल खूब चप के खेले थे, लेकिन सर क्या हुआ, वो हारी गए लोग फाइनली, जीते तो महेंद्र सिंह धोनी ही, एमएसडी। विश्व का विख्यात तेल शोधक कारखाना अबदान कहां है? नहीं आ रहा है, स्किप लिखो, स्किप रीजन है। एग्जाम हॉल में भी यही करके आओगे, तुक्का मार दोगे जल्दबाजी में। अरे भैया आपको डिगबोई असम वाला याद आ रहा होगा, वो नहीं, अबदान पूछा है, ये ईरान में है, ऐसे याद रखना, अबदान ईरान, ठीक है ना, ऐसे याद रखना। हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के समय? सर आर्टिकल 137 में है ना, हाँ अमेरिका से ली गई है। भारत का संविधान किस तिथि को स्वीकार किया गया था? सोच समझ के बताओ भारत का संविधान। अरे सर मतलब क्या ही बात आप कर रहे हैं, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, फिर सर वो 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से हुआ था, ये स्वीकार की बात कर रहा है तो शुरुआत तो यही हो गई थी।
सेट चार समाप्त हुआ, सेट चार समाप्त हुआ। अब आ जाते हैं सेट पांच के ऊपर। सात सेट की बात किया हूं, सातों सेट करवा करके जाऊंगा, ठीक है ना। रेडी करें अगला सात मिनट इस पच्चीस क्वेश्चन के लिए, अगला सात मिनट आ जाओ मेरे लल्ला। भारत में प्रधानमंत्री तब तक अपने पद पर रहता है जब तक कि उसे प्राप्त है। सर विश्वास मत, लोकसभा का विश्वास मत उसके पास जब तक है। अब की बार <laughs> हम कुछ नहीं बोले, हम कुछ नहीं बोले, तुम बोल रहे हो, हमसे मतलब नहीं है। किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था संस्थानों की संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? सर वो राइट आंसर है तिहत्तरवां। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महात्मा गांधी से संबंधित नहीं है? बताओ सर। ये the Holy family Mahatma Gandhi संबंधित नहीं है। अरे my experiment उनकी आत्मकथा, हरिजन उन्होंने ही लिखा है, हिंद स्वराज उन्होंने ही लिखा है। अगला क्वेश्चन, सार्क का पूर्ण रूप क्या है? सार्क कई बार इसका फुल फॉर्म आता है, देखो एक को लिखने लगा अब की बार। <laughs> इसका राइट आंसर क्या है? B option, South Asian Association for Regional Cooperation. अगला, मानचित्र में पर्वत और पहाड़ को दर्शाया जाता है। मैं बार बार कह रहा हूं, कल सुबह आठ बजे आपकी कोई छुट्टी नहीं है और न कल शाम सात पीएम पे आपकी छुट्टी है। रेगुलर क्लास चलेगी आठ बजे, बल्कि कल मैं महा एपिसोड लेने वाला हूं। महा एपिसोड किसका महा episode sir? The ten minute show का, द टेन मिनट शो का महा एपिसोड चलेगा कल, ठीक है ना। कल सुबह आठ बजे, कोई छुट्टी नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं लाल रंग से। अगला, सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश सर, सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है। कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन था बताइएगा? कारगिल युद्ध के समय पाकिस्तान का प्रधानमंत्री हुआ करता था नवाज शरीफ, नाम से शरीफ, लेकिन एक नंबर का चुट्टा आदमी था। ये नालायकपन किया था और भारत को धोखा देके युद्ध किया था। समझ, ये सब गद्दार है हैं, ये जन्मजात गद्दार था। फिर देखो जैसी करनी वैसी भरनी, क्या स्थिति बनी पाकिस्तान में इनकी। जंप बाल शब्द निम्न में से किससे संबंधित है बताओ? जंप बाल शब्द किससे संबंधित है? जंप बाल जो शब्द है मेरे भैया, बास्केटबॉल, ऐसे जंप करके नहीं उसमें डाल देते हैं। अरे हम अच्छा उछल लिए यार, एक बार उछले क्या बोर्ड से ऊपर निकल जाए, लो देखे अच्छा उछले। <laughs> मजा लेते रहना चाहिए। I have a dream किसकी रचना है बताओ? I have a dream किसकी रचना है बताओ? I have a dream, हाँ हमारे पास भी ड्रीम है, सरकारी नौकरी लगे, तुम्हारे पास भी ड्रीम था, तुम वो मार्टिन लूथर किंग बनना चाह रहे थे, बड़के आदमी थे। एस्किमो के घर बने होते हैं सर बर्फ के, हम तो उसमें नहीं रहेंगे। हैं, बर्फ के घर में रहोगे तुम? दिल्ली से पहले भारत की राजधानी थी, मैं बता रहा हूं दिल्ली से पहले भारत की राजधानी हुआ करती थी कलकत्ता। 1911 में एक अंग्रेज आया गोरा गोरा, विलियम पंचम, उसकी वाइफ है विलियम मेरी, मेरी नहीं तेरी, विलियम मैरी नाम था, विलियम मेरी नहीं, ठीक है, कलकत्ता ये हुआ। लाल त्रिकोण का संबंध किससे है सर? ये शादी बात देखेंगे। क्यों क्यों शादी बात देखोगे? अरे उसी के बाद तो परिवार नियोजन देखेंगे, पहले करके क्या करेंगे परिवार नियोजन से पहले?
अभी कौन सा परिवार है कि परिवार नियोजन कर दें? कर्क रेखा नहीं, कुछ लोग शादी से पहले भी परिवार नियोजन कर देते हैं। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? छह, सात, आठ, दस। खेल लो भैया, खेल लो। <clears throat> इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन आठ। अगला, ए आठ से याद आया, पहले सब लोग एक बार जितने लोग हो, कल सुबह आठ ए एम पर क्लास है भैया। मैं कल बार बार कह रहा हूं, कल द टेन मिनट शो का महा एपिसोड है पूरे 2023 और पूरा 2024 लेकर के, ठीक है ना। अ लाइफ पुस्तक के रचयिता कौन है? अ लाइफ पुस्तक के रचयिता कौन है? सर अ लाइफ के तस्लीमा नसरीन, इनकी एक किताब बड़ी फेमस है लज्जा, बड़ा खतरनाक लिखती है, मतलब ये महिला अब क्या बोले। अगला, कावेरी नदी बहती है। सर बहती है, बहने दीजिए, आपको नहाना हो जाके नहा लीजिए, हम लोग से क्यों पूछ रहे हैं? नहीं भैया आपसे ही तो पूछेंगे। उत्तर भारत में, दक्षिण भारत में, मध्य भारत में, पश्चिम भारत में। सर कावेरी नदी बहती है दक्षिण भारत में। अगला, घाना पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? बताइएगा। घाना पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? सर घाना पक्षी अभ्यारण्य राजस्थान में है, इसी को केवला देव कहते हैं, भरतपुर में है। दल बदल विरोधी कानून पारित हुआ था कब भैया? दल बदल विरोधी कानून कब पारित हुआ था? बी ऑप्शन 1985 में। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? तीन दिन बाद, मैं एक हफ्ते बाद उज्जैन जाने वाला हूं महाकाल दर्शन करने। सर उज्जैन बसा हुआ क्षिप्रा नदी के किनारे, ठीक है ना, क्षिप्रा। कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? बताइएगा। कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? सर कथकली शास्त्रीय नृत्य है केरल का। अगला, निम्नलिखित में से कौन दो राज्यों की राजधानी है? हम्म, खेल गए गुरुजी, चंडीगढ़, हरियाणा और पंजाब। अब भैया ये क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि पांच सेकंड से ज्यादा दो, पांच सेकंड से ज्यादा दे रहे हो तो मैथ और रीजनिंग कब सॉल्व करोगे जी तुम? मेगस्थनीज किसका राजदूत था? सर आपका तो नहीं था। हाँ तो मेरा नहीं था, हम कब कह रहे हैं? सेल्यूकस का तो था, चंद्रगुप्त मौर्य के तो दरबार में आया था। भारत की कुल समुद्री सीमा कितनी है? सौ बार याद किए होगे लेकिन आज फिर भूल गए हो, भूल गए हो ना सर। चलिए क्या बात कर दिया आपने, पचहत्तर सौ किलोमीटर। बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सब लोग अपने बचपन का नाम लिखो, मैं भी यहां लिख दूंगा। सब लोग अपने बचपन का नाम लिख दो, बुद्ध जी का मैं आंसर कर दूंगा। इस क्वेश्चन में हम लोग थोड़ा सा लेंगे आराम। मैं मैं बता रहा हूं मेरे बचपन का नाम क्या था, ठीक है ना, मैं ईमानदारी बताऊंगा। अपने अपने बचपन का नाम लिखो। वैसे मैं बता दूं मेरे बचपन का नाम नहीं, अभी भी घर का नाम रजनीश है, ठीक है ना, मेरा नाम रजनीश है। ऐसे तो आशुतोष सब लोग जानते हैं, बट मम्मी पापा भैया भाभी सभी लोग मुझे दादी दादा नानी नाना अड़ोसी पड़ोसी मामा मौसी ये बुलाते हैं रजनीश के नाम से। अपना नाम लिखो है। अगला तो सर सिद्धार्थ, हिमालय की सबसे उत्तरी पर्वत श्रेणियों को कहते हैं, हिमालय की सबसे उत्तरी पर्वत श्रेणियों को हिमाद्री कहते हैं। वार्सा किस देश की राजधानी है? वार्सा सर राजधानी है पोलैंड की, ठीक है लला, पोलैंड की। अब सर सेट फाइव समाप्त हुआ, एक बार लाइक कर दो। एक को लड़की लिख रही है ब्यूटी, ब्यूटी मौर्य का ब्यूटी है, बा ब्यूटी, हमारा नाम ड्यूटी, ठीक है, नहीं ब्यूटी ऐसे ही बोले बेटा, ठीक है, नाराज ना होना। सेट छह शुरू करें, सात सेट हैं, सात सेट हैं हम लोग के पास, छठवां शुरू होने जा रहा है, अभी समय पर्याप्त है, अभी समय पर्याप्त है, न रहो न निराश। फिर एक बार याद दिला दूं, कल सुबह कोई छुट्टी नहीं है, आठ ए एम पर आपकी करंट अफेयर की क्लास है, दो घंटे की क्लास है, द टेन मिनट शो का कंपाइलेशन है। मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर दूं आज छोटे भाई बहन और दोस्त जो आप मुझे अपना समझें, कल का सेशन मत छोड़ना, मत छोड़ना कल सुबह आठ बजे, ठीक है ना। मैं बार बार कह रहा हूं लल्ला, कल कोई छुट्टी नहीं है। मैं जानता हूं ना, कल मैं टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगा हर से, जैसे आदित्य एल वन दस क्वेश्चन, चंद्रयान थ्री दस क्वेश्चन, ग्रैंड स्लैम दस क्वेश्चन, नया संसद भवन दस क्वेश्चन, और सब द टेन मिनट शो के जाके सेशन लगाए, लाइक कर देना। किस देश की समाचार एजेंसी क्योडो है? किस देश की समाचार एजेंसी क्योडो है? सर क्योडो है जापान की। अगला, संसार में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है, संसार में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है सर, ताजे पानी की सबसे बड़ी झील लेक सुपीरियर है। विश्व का सबसे छोटा पक्षी है, बताना मेरे भाई, विश्व का सबसे छोटा पक्षी है हमिंग बर्ड। निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाले कौन थे? सर वो 712 में मोहम्मद बिन कासिम अरबी आक्रमणकारी था। मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ था बताओ मेरे भाई? मुस्लिम लीग का गठन सी ऑप्शन 1906। कल शाम सात बजे भी कोई छुट्टी नहीं है, कल सात बजे भी मैं लाइव हूं, ठीक है ना। नहीं तो आधे सोच ले क्या है आज तो छुट्टी है, काहे की छुट्टी, पेपर है कुछ दिन बाद। अगला, रिक्टर स्केल का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? कल भी सात सेट आठ सेट कल करवा दूंगा। सी ऑप्शन भूकंप की तीव्रता, कल आठ सेट करवाऊंगा, आज सात है ना, कल शाम में सात बजे आठ सेट मरवाऊंगा तुम लोग से। पानीपत की तीसरी लड़ाई, उत्तर प्रदेश पुलिस के पेपर में यह क्वेश्चन आया था कि प्रथम लड़ाई कब लड़ी गई थी। तीसरी सर सत्रह सौ इकसठ में। किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है? मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष, इक्कीस इकसठवां संविधान संशोधन। निम्न में से कौन सा ग्रह पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित है? सर निकटतम दूरी पर स्थित है ए ऑप्शन शुक्र, शुक्र की बहन है, पृथ्वी की बहन है। अगला क्वेश्चन, पटना में गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म किस वर्ष में हुआ था? न याद हो तो स्किप लिख दो, स्किप का होता है एस, ताकि तुम्हें ये हैबिट बनी रहे, प्रैक्टिस बनी रहे कि एग्जाम में गलत नहीं करके आएंगे। सर राइट आंसर बनेगा डी सोलह सौ छाछठ, ठीक है ना, वन ट्रिपल सिक्स। अगला, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ कब हुआ था? सर एम एन राय जी को याद करिएगा, 1934 में संविधान सभा की मांग किए थे। बांग्लादेश का उदय कब हुआ? जब इंदिरा गांधी जी ने सैम मानेकशॉ ने मिलकर के पूर्वी पाकिस्तान को छठी का दूध याद दिला दिया था, तब हुआ था सर 1971 में, ठीक है ना। इसी में अपनी आईएनएस कुकरी शहीद हो गई थी, जो कि हमारी एक सैन्य पोत हुआ करती थी नौसेना की। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां स्थित है?
बताओ बताओ बताओ। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र सी ऑप्शन तिरुवनंतपुरम में स्थित है। पिनाक है पायल रहित पायलट रहित विमान, automatic rifle, multi barrel rocket launcher. देखो हर क्वेश्चन तुम नहीं कर पाओगे एग्जाम में कि 25 क्वेश्चन आएंगे 25 के 25, लला दो चार क्वेश्चन ऐसे होंगे जो तुमसे नहीं होंगे, शायद उनमें से एक ये हो कुछ लोगों के लिए, तो इसमें ना टेंशन मत लेना। अगला, ज्ञानपीठ पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? ज्ञानपीठ पुरस्कार सी ऑप्शन साहित्य के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान। भारत में पहली बोलती फिल्म थी, बोलो भैया, भारत में पहली बोलती film sir B option Alam Ara. निम्नलिखित में से नृत्य का शास्त्रीय रूप कौन सा है? नृत्य का शास्त्रीय रूप है मणिपुरी, ये सब शास्त्रीय नृत्य नहीं है, ठीक है ना। अगला, ललित कला अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ललित कला अकादमी सर, ललित कला अकादमी उन्नीस सौ चौवन सर, इसी साल भारत रत्न शुरू हुआ था ना। तानसेन किस मुगल सम्राट के दरबार के संगीतज्ञ थे? सर तानसेन ओरिजिनल नाम रामतनु पांडे, अकबर के दरबार में थे। भारत में उग्र राष्ट्रवाद के उदय का श्रेय किसे दिया जाता है? उग्र राष्ट्रवाद के उदय का श्रेय सी ऑप्शन बाल गंगाधर तिलक। मुगल बादशाह बाबर की मृत्यु कहां हुई थी? सर वैसे हुई तो थी आगरा के आगरा के आराम बाग में, लेकिन फिर सर इनको आ, काबुल में ले जाके दफनाए थे, ये बात सच है। हॉकी की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? सर हॉकी खिलवा लीजिए, फुटबॉल खिलवा लीजिए, क्रिकेट खिलवा लीजिए, ग्यारह खिलाड़ी ही रहेंगे, कहीं लिख लीजिए। अगला क्वेश्चन, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? बताओ। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में स्थित है लल्ला। सांसद के चुनाव के लिए मतदाता की न्यूनतम आयु कितनी? सांसद बनना है मान लो लोकसभा में, मिनिमम लोकसभा सर तो 25 साल रहेंगे तो सांसद का चुनाव लड़ लेंगे, लेकिन लड़ने कौन देगा? पैसा कहां है भैया, है पैसा कहां है कि चुनाव लड़ोगे तुम, इधर उधर की बात कर रहे हो। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था बताओ? सर वो कैनिंग था, कैनिंग कैनिंग। अगला 25 क्वेश्चन, सेट सिक्स समाप्त। अब शुरू करें अगला सेट। यार एक बार लाइक, और फिर बता रहा हूं कल कोई छुट्टी नहीं है, एट ए एम पर क्लास है। कई लोग कहेंगे आशु सर एक बार को कितनी बार दोहराते हैं, लल्ला इतनी बार कह रहा हूं ना, इतने लोग मुझे देख रहे हो ना, फिर भी तुम देखना इतने लोग नहीं आएंगे। तुम लोग को लगता होगा कि आशुतोष सर एक बात को कितनी बार रट देते हैं, यार पागल हो गए हैं क्या। कल तुम लोग टेस्ट मार लेना, बता रहा हूं कि कल द टेन मिनट शो का महा एपिसोड है, पूरे साल भर के बीसों पच्चीसों टॉपिक टॉपिक वाइज लेकर के आऊंगा, हर टॉपिक के दस दस क्वेश्चन करवाऊंगा, लेकिन फिर भी तुम लोग कल देख लेना सुबह। चलो अब सेट सेवन स्टार्ट करते हैं, सेट सेवन स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सेट सेवन में हमारे आपके पास क्या रहने वाला है, ठीक है। सेट सेवन की बारी मेरे तैयारी, ठीक है भैया, सेट सेवन स्टार्ट कर ले।
कर ले भाई सेट सेवन, हाँ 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 एकदम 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 ठीक है ना। चलो पहला क्वेश्चन, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? बुद्ध सर ये जो महात्मा बुद्ध थे ना, शाक्य गोत्र से। अच्छा बताओ, बुद्ध के घोड़ा का नाम क्या था? बुद्ध के सारथी का नाम क्या था? बुद्ध के प्रथम शिष्य का नाम क्या था? ये लो, बुद्ध के प्रथम शिष्य का नाम क्या था? तीन आंसर कर दो। बुद्ध के भाषा का नाम क्या था? बुद्ध किस भाषा में उपदेश दिए थे? बुद्ध ने प्रथम उपदेश किस जगह पे दिया था? लो पांच ठो आंसर कर दो। सर भाषा का नाम इनका हुआ करता था पाली, प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में, घोड़े का नाम हुआ करता था कंटक, सारथी का नाम हुआ करता था चन्ना, प्रथम शिष्य का नाम हुआ करता था आनंद। और अगर सर आप वुमेन वुमेन शिष्य इनकी पूछ देते कि प्रथम महिला शिष्य कौन हुआ करती थी, तो सर प्रजापति गौतमी, प्रजापति गौतमी। अगला, यूरो मुद्रा को स्वीकार करने वाला नवीनतम देश कौन सा है? बताइएगा, यूरो मुद्रा को स्वीकार करने वाला नवीनतम देश कौन सा है? सर यूरो मुद्रा को स्वीकार करने वाला क्रोएशिया नवीनतम देश है। सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य वर्ष के आयु के सभी बच्चों के लिए, अभी बजट के दौरान सर्वाइकल कैंसर कितनी उम्र की लड़कियों को लगाया जाएगा टीका, इससे बचने का टीका, सर्वाइकल कैंसर से बचने का टीका कितनी उम्र की लड़कियों को लगाया जाएगा, इस बार बजट के पेपर में था, यह भी बताओ। ये पूछ सकता है, तुम देख लेना, ये पूछ सकता है, ठीक है ना। इसका राइट आंसर बनेगा बी, छह से चौदह, और ये वाला है लल्ला नौ से चौदह, ठीक है ना, सर्वाइकल कैंसर के लिए नौ से चौदह है मेरे भाई ये। अगले क्वेश्चन पे जाएंगे, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य, विश्व पुस्तक दिवस शायद पूछा था तेईस अप्रैल का उत्तर प्रदेश के पुलिस वाले पेपर में। सर ये तो आपके सात अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है ना, सात अप्रैल। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी थी? सर अगर जनगणना का पहला जिक्र किस किताब में आता है बताओ तो? भारत की किस किताब में जनगणना का पहला जिक्र आता है? पहला देश जिसने जनगणना कराया था सर, भारत की जिस किताब का आप नाम पूछ रहे हैं उसका नाम है अर्थशास्त्र, चाणक्य की किताब में पहली बार अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पहली अनियमित जनगणना हुई थी मेयो के समय, अठारह सौ इक्यासी में पहली नियमित जनगणना हुई थी रिपन के समय, सत्रह सौ उनचास में स्वीडन पहला देश है जिसने जनगणना कराया। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है चौहत्तर दशमलव जीरो प्रतिशत लगभग। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आइए सर बताइए, रूस, मास्को, कनाडा, ओटावा, चीन, संघाई, ऑस्ट्रेलिया, कैनबरा। सर इसमें सम्मिलित नहीं है चीन, संघाई। क्यों सर? इस सबकी राजधानी है तो इनका बीजिंग नहीं हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा, कनाडा का ओटावा, रूस का मास्को, तो चीन संघाई थोड़ी बीजिंग हो जाएगा। यूएनडीपी का मुख्यालय, हम वेट ही कर रहे थे, समस्या था। यूएनडीपी, आओ स्पीड बढ़ा देते हैं, सी ऑप्शन न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क। अगला, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे। सर देखिए ये प्राकृतिक पूजक हुआ करते थे, सी ऑप्शन पशुपतिनाथ का, पशुपतिनाथ। अगला, भारत की खोज पुस्तक किसने लिखी है? सर ये बैठ करके जवाहरलाल नेहरू जी ने लिखी है, इंडिया डिस्कवरी, ठीक है। अगला, निम्नलिखित में से किसको सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था? सर वो अपने लड़के और लड़की महेंद्र और संघमित्रा को भेजा था।
महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डे का उद्घाटन कहां हुआ है? सर ये अयोध्या में हुआ है, उत्तर प्रदेश में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा संविधान का अनुच्छेद पंचायत की अवधि को परिभाषित करता है? पंचायत की अवधि को अनुच्छेद 243 ई। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? सर महावीर का जन्म कुंडग्राम, महावीर की मृत्यु पर महावीर को ज्ञान, ऐसे ही ज्ञान प्राप्ति, महावीर को प्राप्ति गया में हुआ था तो महात्मा बुद्ध पेपर देने कहां गए थे यूपी पुलिस का? <laughs> मतलब बात समझो तुम लोग। किस सातवाहन नरेश ने गाथा सप्तशती किया है? सर गाथा सप्तशती सिमुक, ठीक है ना, गाथा सप्तशती महत्वपूर्ण कृति की रचना है सिमुक की। अगला, किस मुगल सम्राट के मकबरे में गुंबद का निर्माण नहीं किया गया? सर गुंबद का निर्माण अकबर, ठीक है ना, गुंबद का निर्माण नहीं है मकबरे में। जब सिंध का विलय हुआ उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सिंध का विलय हुआ उस समय एलन बरो था। 25 क्वेश्चन है, इंड ही होने वाला है। हाल ही में लॉन्च की गई why Bharat matter, sir why Bharat matter ये है आपके एस जयशंकर की। अगली, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सर सविनय मतलब क्विट इंडिया मूवमेंट की बात कर रहे हैं ना सर, इसको फाइनली वापस लिया गया था अप्रैल 1934 में। मैक्सिमम टिक मार के आ जाएंगे 1931 में, या 1932 ऑप्शन रहता तो वो भी टिक मार देते। भारतीय किस भाग में राष्ट्रपति का चुनाव? सर राष्ट्रपति ये तो सर हमारे भाग पांच में ही मिलेंगे ना, क्योंकि छठवें में तो राज्यों का जिक्र है ना, पांचवें में ही केंद्र सरकार का जिक्र है, तो राष्ट्रपति केंद्र सरकार का मुद्दा है। संविधान के उपबंध के तहत किस भारतीय नागरिक की नागरिक, सर देखिए भारत के नागरिक की ना ये तीनों, वो खुद से कह दे हम नागरिकता छोड़ रहे हैं, वो कहीं विदेश में जाके बस जाए, भारत में अइबा ना करे, भारत सरकार को लगे गद्दार है ससुरा, इसको हटाओ, तीनों कंडीशन में सही है, ठीक है। अनुच्छेद 25 से अट्ठाईस, अट्ठाईस सर आपके लोक व्यवस्था सदाचार सर, ये क्या है 25 धार्मिक राज्य, अच्छा ये किन्हीं मुद्दों पे भी कि अगर आप किसी भी राज्य की लोक व्यवस्था खराब खराब कर रहे हैं, सदाचार खराब कर रहे हैं, स्वास्थ्य खराब कर रहे हैं, भैया रोक तो लगेगा। राष्ट्रपति पर कार्यवाहक राष्ट्रपति के अलावा सबसे कम अवधि तक कौन पद पे रहा है? तो सर ये ये ऐसा क्वेश्चन था जिसको तुम स्किप भी कर सकते थे, कोई जरूरी नहीं है कि सबका आंसर तुमको पता हो, ठीक है ना। अगला, पानी की बूंदों का तैलीय पृष्ठ पर न चिपकने का कारण क्या है? सर वो गलत करते हैं, चिपक जाना चाहिए, लैक ऑफ एडहेसिव फोर्स, ठीक है ना। अगला, ऋग्वेद में श्लोक सविता से भी संबंधित है। सविता ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र लिखा हुआ है, लिखने वाले विश्वामित्र हैं, जिस देवता को समर्पित है वो सवित है और सवित ही वर्तमान देव में सूर्यदेव हैं। तो गायत्री मंत्र किसको समर्पित है? सूर्यदेव। ऋग्वेद के थर्ड मंडल में विश्वामित्र द्वारा लिखा गया है। अगला, जुलाई 2023 में लंदन में आयोजित विंबलडन 2023 में किस टेनिस खिलाड़ी ने पुरुष है? सर विंबलडन 2023 आपके जीता है कार्लोस अल्कराज ने। ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है 2024 का? जेनिक सिनर ने। उसके अलावा 2023 का सब नोवाक जोकोविच जीता है, ठीक है। ये है आपका सेट सेवन समाप्त, ठीक है। और अब एक इंफॉर्मेशन दे दूं, कल है आपका 18 फरवरी। आप कहोगे हां सर, सुबह 8 बजे द 10 मिनट शो के तुम टॉपिक का फोटो खींच लो एक बार। अगर तुमको लगता है कि इन टॉपिक में से क्वेश्चन आ सकता है तो मैं टॉपिक वाइज ये कल करवाऊंगा। हर टॉपिक के 10-10 क्वेश्चन, करीब अढ़ाई तीन सौ प्रश्न कल सुबह 8 बजे इसकी पीडीएफ लेकर के चले जाना।
पीडीएफ लेकर के चले जाना, देख लेना जीडी को उखाड़ फेंकोगे, ये मेरा वचन है तुमसे। तुम आ जाना। जिस स्टूडेंट को मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, SSC adda से आपको एक मित्रता वाला प्रस्ताव देता हूं, स्क्रीनशॉट ले लो, जीडी का पेपर होने देना, और जो इसमें से ना आवे, जो इसमें से वादा करो कि कल सुबह लोग आ रहे हो सर, वादा करो कि कल सुबह रविवार है, संडे है, लेकिन तुम लोग आ रहे हो सर, प्लीज आइए। अतुल सर, अभी आज यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ, उसका जो हिंदी वाला, हिंदी का सेकंड शिफ्ट का आंसर की सर लेके आ गए हैं।
हिंदी।
तो सबसे पहले तो हिंदी, क्योंकि जीडी में भी काम आना है, पैटर्न तो एक ही है, वो देख लो, फिर आठ बजे से अपना रेगुलर सेशन करेंगे, यही ना सर?
बिल्कुल। और बात ये प्रूफ कराना चाहता हूं कि अगर जो हम लोग पढ़ा रहे थे, हम आपसे बार बार कह रहे थे कि जैसे अभी मैं पेपर वो दिखाऊंगा आपको, और अभी आप लोग देखेंगे कि सेकंड शिफ्ट में क्या पेपर है, इसी के जस्ट नीचे एक शो लगा हुआ है, उसमें आपको आज ये प्रूफ करेंगे और आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आएगी कि बाप रे बाप। और मैं आपसे ये वादा करता हूं कि आप ये कहोगे कि मास्टर साहब जितने सवाल हमने किए एग्जैक्टली उससे कहीं कम ही एग्जाम में पूछा गया। सोचो अनसीन पैसेज, अनसीन पैसेज जो आप लोगों को नहीं समझ में आता था, इतना चूरन पेपर आया था, इतना चूरन पेपर आया था कि लड़के अगर तीन से चार मिनट में आधे से ज्यादा पेपर करके खत्म कर दिए।
ओपन करिए सर।
बोले सर ये सबसे आसान है।
तो भैया अतुल सर अब मात्र 10-15 मिनट उत्तर प्रदेश पुलिस 17 फरवरी के सेकंड शिफ्ट का हिंदी का आंसर की बताएंगे और फिर 8 बजे अपने जीडी के धुआंधार सेशन में लग जाएंगे। एक बात और, कल रविवार है लेकिन सर हम लोग शाम में लाइव हैं।
हाँ।
कल शाम 6 बजे से लेकर के रात 9 बजे तक का अपना कहीं शेड्यूल पैक कर दो, क्योंकि रविवार कल कोई छुट्टी नहीं है। और कल सुबह 8 बजे मैं करंट अफेयर लेके आ रहा हूं, द 10 मिनट शो का महा एपिसोड। तो ठीक है, यहां एंड कर रहे हैं। देखो अतुल सर तुरंत सेशन खोलना है, जाके जरा हिंदी चेक कर लो कि अगर यही जीडी में आ जाता तो क्या कर लेते तुम लोग, ठीक है ना। Thank you sir, इसे एंड करिए और सर का सेशन लगाइए, ठीक है। तुरंत तुरंत अतुल सर ये करेंगे लल्ला, ठीक है। Thank you so much, bye bye. कर दो 10-12 मिनट।